तो भाई avengers और x-men के बीच की महाभारत से लेकर Spiderman 4 और avengers 5 की शूटिंग शेड्यूल और रिलीज डेट तक, Fantastic 4 की न्यू रिलीज डेट से लेकर Dr. Strange 3 की प्लॉट लीक तक, Thunderbolts के सेट फोटोज से लेकर बार बार अपना नाम बदलने वाली agatha की सीरीज के प्लॉट लाइन तक and Pirates and the Caribbean के नई रिबूट के रिगार्डिंग काफी सारी मेजर अपडेट्स है आज की इस एमटी न्यूज के फर्स्ट एपिसोड में। तो भाई देर किस बात की, शुरू करते हैं आज का ये शो। हेलो गाइज, मेरा नाम है मोहम्मद तस्लीम और आप देख रहे हैं MT explained and this is MT news and episode number one. So let's begin the show. अब भाई एमसीयू की Fantastic 4 मूवी जिसकी शूटिंग इस साल अगस्त से शुरू होने वाली है, उसके रिगार्डिंग जब से मार्वल वालों ने एक फोटो टीज करके कास्ट को कंफर्म किया है, तभी से ऐसी स्पेक्टेकुलेशंस चल रही हैं कि ये मूवी 1963 के अराउंड चलेगी। अब हालांकि सभी के माइंड में ये क्वेश्चन था कि अगर Fantastic 4 सिक्सटीज से एमसीयू में थे तो भाई आज तक उनका जिक्र क्यों नहीं हुआ। तो इसी के regarding last week Daniel RP के नाम के इंडस्ट्री इंसाइडर ने ये कंफर्म किया कि इस मूवी की स्टोरी 1963 के अराउंड ही टेक प्लेस करेगी, बट वो यूनिवर्स अर्थ 616 ना होकर कोई अल्टरनेट यूनिवर्स होगा, जहां पर लास्ट में इस मूवी में ये दिखाया जाएगा कि Fantastic 4 उस अल्टरनेट यूनिवर्स से अर्थ 616 पर आएंगे। तो Fantastic 4 किस वजह से अपना यूनिवर्स छोड़कर अर्थ 616 पर आएंगे, तो इसको लेकर कुछ लोगों का मानना ये है कि ये सब कुछ होगा इनकर्जन की वजह से, जिसकी स्टोरी हमें avengers 5 में भी कंटिन्यू होते हुए दिखेगी। अब भाई Dr. Strange 3 से रिगार्डिंग भी कुछ अपडेट इस वीक बाहर आ रही हैं कि हमें ये फिल्म Avengers secret wars से जस्ट पहले देखने को मिलेगी, जिससे कि इस मूवी में long rumour time runs out वाली स्टोरी की हेल्प से मार्वल स्टूडियो secret wars के इवेंट को सेटअप करेगा। साथ ही doctor strange की फ्यूचर जर्नी के रिगार्डिंग एलेक्स प्रेज नाम के एक इंडस्ट्री इंसाइडर ने इस वीक ये भी कंफर्म किया कि इस फिल्म में doctor strange अपनी मोरलिटीज को लेकर स्ट्रगल करता हुआ देखेगा कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, क्योंकि अर्थ 616 के doctor strange को छोड़कर सारे doctor strange के वेरिएंट्स कुछ अच्छा और यूनिक करने की कोशिश में एज विलन एमसीयू में स्टेब्लिश हो चुके हैं। तो इसी वजह से वो इस मूवी में ब्लैक प्रीस्ट की सोसाइटी तो ज्वाइन कर लेगा, but like comic book film की मेजोरिटी पोर्शन में वो उनका लीडर नहीं बनेगा, क्योंकि भाई मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में अपने वेरिएंट्स की हरकतें को देखने के बाद doctor strange भाई साहब सेल्फ डाउट का शिकार हो चुके हैं। अब भाई सोनी और मार्वल के बीच काफ़ी सारे लड़ाई झगड़े के बाद फाइनली Spiderman 4 मूव होते हुए दिख रही है, जहां पर रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इस मूवी की शूटिंग इस साल सितंबर या अक्टूबर में शुरू हो जाएगी, जहां पर हमें जेंडाया एक बार फिर से एमजे के रोल में हमें लौटते हुए दिखाई देंगी। अब हालांकि इस मूवी के लिए अभी तक कोई डायरेक्टर फाइनलाइज्ड नहीं है, पर रिपोर्ट्स की अगर माने तो फास्ट एंड फ्यूरियस फ्रेंचाइज में काम कर चुके जस्टिन लिन रेस में सबसे आगे हैं। साथ ही अगर इस मूवी की रिलीज डेट के बारे में बात की जाए तो Spiderman 4 नेक्स्ट ईयर नवंबर या दिसंबर में रिलीज हो सकती है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इसके साथ ही अगर avengers 5 के बारे में बात करें तो इसके रिगार्डिंग भी कुछ मीडिया पोर्टल्स ने ये पोस्ट किया है कि इसकी शूटिंग भी नेक्स्ट ईयर 2025 में शुरू हो जाएगी, जिससे कि मार्वल इसे 2026 में रिलीज कर सके। हाँ तो भाई avengers 5 के रिगार्डिंग इस वीक कुछ ऐसे रूमर्स फैल रहे हैं कि हमें avengers 5 में इनकर्जन्स की वजह से अर्थ 616 के avengers की फाइट दूसरे यूनिवर्स के x-men से होते हुए दिखेगी, जो कि सेम उसी यूनिवर्स से होंगे जहां मोनिका रैम्बो मिस मार्वल की एंडिंग में एक्सीडेंटली पहुंच गई थी। हालांकि मूवी का मेन विलन kang ही होगा, जो कि इन सारी इनकर्जन्स वाली प्रॉब्लम के पीछे का मेन रीजन होगा। अब भाई मैं फिर से ये क्लियर कर देता हूँ कि ये सिर्फ एक र्यूमर है, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली इस मूवी की स्क्रिप्ट को लेकर कोई भी अता पता है नहीं। सो गॉड नोज कि इस रूमर का क्या बेसिस है और ये रूमर कहाँ से आई है। अब भाई Thunderbolts मूवी की शूटिंग शुरू होने के बाद इसके सेट से पहली बार फ्लोरेंस प्यू ने एक वीडियो और कुछ इमेजेस शेयर की, जहां हमें फिल्म में व्हाइट विडो येलेना बेलोवा का नया लुक भी देखने को मिला। साथ ही इस फोटो के बैकग्राउंड में येलेना की फाइट सीक्वेंस की जो वीडियो मॉनिटर पर चल रही है उसके रिगार्डिंग भी कुछ लीकस्टर्स ने ये बताया है कि ये उसी वर्ल्ड का सीक्वेंस है जहां पर Thunderbolts की टीम फर्स्ट टाइम sentry को डिस्कवर करेगी। हाँ तो भाई 36 बार नामकरण करवा चुकी agatha की सीरीज के रिगार्डिंग भी रिसेंटली कुछ ऐसी अपडेट्स हमें सुनने को मिली, जिसके अकॉर्डिंग इस सीरीज की शुरुआत से ही agatha का मेन मिशन होगा wanda को रिवाइव करना, जिसके लिए agatha अपने कवन की बिचेस को रिग्रुप करके बिचेस रोड की जर्नी पर जाएगी, जहां एज पर रिपोर्ट्स wanda की सोल ट्रैप होगी। वहीं रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ये मिशन agatha ने खुद नहीं चुना होगा, बल्कि इसके पीछे भी वही करेक्टर होगा जिसने wanda के पीछे उसे वेस्ट व्यू में भेजा था, जो कि भाई अगेन अपना फैन फेवरेट मफिस्टो हो सकता है या फिर नाइटमेयर। तो भाई अगर आप बात करें पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन के नेक्स्ट पार्ट की, तो pirates of the Caribbean movie के प्रोड्यूसर जेरी ब्रूकहाइमर ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में बताया कि next pirates of Caribbean movie इस फ्रेंचाइज के लिए सॉर्ट ऑफ एक रिबूट का काम करेगी। साथ ही कुछ रूमर्स के अकॉर्डिंग नई फ्रेंचाइजी जैक स्पैरो के बजाय एक फीमेल लीड के साथ आगे बढ़ेगी, जहां पर एज पर रिपोर्ट्स जॉनी डेप इस मूवी में हमें अपने जैक स्पैरो के करेक्टर में रिटर्न करते हुए तो दिखेंगे, पर उनका ये रिटर्न सॉर्ट ऑफ एक कैमियो ही होगा जो इस फ्रेंचाइज के पैटर्न को ट्रांसफर करने का काम करेगा। तो भाई दैट्स इट, इस वीक के एमटी न्यूज के फर्स्ट एपिसोड में बस इतना ही। अगर आपको एमटी न्यूज का ये फर्स्ट एपिसोड पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि जब भी मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाऊँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। And as always thanks for watching.